Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज के वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ये ड्रेस बनाएंगे। हमने येलो और ब्लैक कलर में बनाई है। बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक, बहुत ही सिंपल और आसान तरीके में बनाई है। और ये है इसके साथ की पगड़ी। तो ये ड्रेस बनाना बहुत ईजी है। इसमें आपको बस तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक हमने शाटन का फैब्रिक लिया है, एक हमने चंदेरी का फैब्रिक लिया और एक आप कोई भी लेस ले सकते हैं। और वीडियो में मैंने बता भी दिया है कि अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं तो आप इसकी जगह पे कौन सी चीज़ें यूज़ करके इसे बना सकते हैं। तो आप वीडियो पूरी देखिएगा। और ये पोशाक मैंने सात नंबर के कान्हा जी के लिए बनाई है। वीडियो के अंदर हमने सभी साइज़ के लिए मेजरमेंट बताई हुई है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर हम आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस। वीडियो के एंड में हमने गोपाल जी को पहना के भी दिखा दिया, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी पहनाने में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं कि हम कौन कौन सा फैब्रिक यूज़ करने वाले हैं। एक हमने येलो कलर में शाटन का फैब्रिक लिया है, आप देखिए, और दूसरा हमने ब्लैक और गोल्डन प्रिंट पे चंदेरी का फैब्रिक लिया है। अब अगर आप इसे कॉटन में बनाना चाहते हैं तो आप कॉटन का एक प्रिंटेड फैब्रिक ले सकते हैं और एक कुछ मिक्स एंड मैच करके कॉटन का प्लेन फैब्रिक ले सकते हैं। और अगर आप चाहें तो दोनों प्लेन भी ले लेंगे तो भी ये ड्रेस बहुत सुंदर लगेगी। बस दोनों आप दो कलर में रखें। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कि इसे कैसे बनाना है आपको। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे येलो कलर में शाटन का फैब्रिक कट किया है। इसकी चौड़ाई हमने साढ़े चार इंच और लंबाई हमने तीस इंच रखी है सात नंबर के कान्हा जी के लिए। मैं सभी साइज़ के लिए आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। सबसे पहले हम ये चौड़ाई देखेंगे। तो चूँकि चौड़ाई हमने यहाँ देखिए पॉइंट में है तो देख लेते हैं। ज़ीरो साइज़ के लिए रहेगी दो दशमलव सात पाँच इंच। तो मैं आपको क्लियर करके बता देती हूँ अच्छे से। ये देखिए, ये है ढाई इंच, ये है तीन इंच। तो तीन इंच और ढाई इंच के बीच में हो जाएगा हमारा दो दशमलव सात पाँच इंच। ज़ीरो साइज़ के लिए रखनी है दो दशमलव सात पाँच इंच, एक नंबर के लिए तीन इंच, दो नंबर के लिए तीन दशमलव दो पाँच इंच, तीन नंबर के लिए साढ़े तीन इंच, चार नंबर के लिए तीन दशमलव सात पाँच इंच, पाँच नंबर के लिए चार इंच, छः नंबर के लिए चार दशमलव दो पाँच इंच, सात नंबर के लिए साढ़े चार इंच, आठ नंबर के लिए चार दशमलव सात पाँच इंच, नौ नंबर के लिए पाँच इंच और दस नंबर के लिए पाँच दशमलव दो पाँच इंच। ऐसे ही ये दशमलव दो पाँच इंच, दशमलव दो पाँच इंच बढ़ता चला जाएगा, चाहे आप जितने साइजेस तक चले जाएं।
अब हम बात करते हैं इसके लंबाई की। तो लंबाई भी देख लेते हैं। ज़ीरो साइज़ के लिए हमने रखी है सोलह इंच, एक नंबर के लिए अट्ठारह इंच, दो नंबर के लिए बीस इंच, तीन नंबर के लिए बाईस इंच, चार नंबर के लिए चौबीस इंच, पाँच नंबर के लिए छब्बीस इंच, छः नंबर के लिए अट्ठाईस इंच, सात नंबर के लिए तीस इंच, आठ नंबर के लिए बत्तीस इंच, नौ नंबर के लिए चौंतीस इंच और दस नंबर के लिए छत्तीस इंच। अब हमें क्या करना है, ये हमारे फैब्रिक की सीधी साइड है और ये देखिए ये है उल्टी साइड। इधर आपको साइन दिख रही होगी और इधर विदाउट साइन है। तो सीधी साइड से हमें रखना है और क्या करना है, यहाँ से ऐसे एक बार फोल्ड करके और सिलाई लगा देनी है। आपको ध्यान देना है कि सिर्फ एक बार हम फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। अगर आप लेस यूज़ कर रहे हैं तो सिर्फ एक बार फोल्ड करके सिलाई लगा लें। अगर आप विदाउट लेस बना रहे हैं तो यहाँ पे दो बार फोल्ड कर लें जिससे फिनिशिंग आ जाए। बट मैं यहाँ पे लेस यूज़ कर रही हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे देखिए एक बार ही फोल्ड करके और सिलाई लगाऊंगी। चलिए लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने एक बार सिलाई लगा दी है, आपको सिलाई दिख रही होगी। अब हमने येलो कलर में ही लेस ली है। ये देखिए आप चाहें तो ब्लैक कलर में भी ले सकते हैं। इसे हम यहाँ पे ऐसे करके लगाएंगे तो देखिए हमारी सिलाई कवर हो जा रही है। तो चलिए हम इसे रख के लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे लेस लगा ली। हमने दो सिलाई लगाई है लेस के ऊपर, एक इधर से और एक इधर से, क्योंकि ये लेस हमारी लगभग हाफ इंच चौड़ी है। और इसके बाद हमने क्या किया है, ये देखिए यहाँ इसके ऊपर भी हमने सेम तरीके से लेस लगा ली है और इसकी लंबाई हमने तीस इंच रखी है चंदेरी वाले की। बस चौड़ाई है जो है हमने इससे लगभग ये देखिए एक इंच छोटी कर ली है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसे दोनों को रख के यहाँ से एक सिलाई लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे अटैच कर लिया है। अब हमने यहाँ पे ये टिश्यू रिबन ली है और एक सिलाई यहाँ से लगा के इन दोनों को ज्वाइंट कर दिया है। अब हम टिश्यू रिबन लेंगे और टिश्यू रिबन की हेल्प से ऐसे करके इसे लॉक कर देंगे। ये देखिए यहाँ से ऐसे लॉक कर देना है, बहुत आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ऐसे करके सिलाई लगा देनी है। ये देखिए हमने एक साइड से कर दिया है, सेम तरीके से इधर से भी करेंगे। चलिए कर लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ से लॉक कर दिया। अगर आपके पास टिश्यू रिबन नहीं है तो आप नॉर्मल रिबन भी ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे करके प्लेट डालेंगे। ये देखिए, तो चलिए प्लेट डाल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे प्लेट डाल ली है और इसे हम मेज़र कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये है तीन इंच, हमने यहाँ पे तीन इंच कमर रखी है। यहाँ पे ये देखिए, तो ये सात नंबर के कान्हा जी के लिए हमने यहाँ पे प्लेट डाल के इकट्ठा करके तीन इंच में किया है। सभी साइज़ के लिए आप मेज़रमेंट देख लें।
देखिए, ज़ीरो साइज़ के लिए रखने हैं एक दशमलव दो पाँच इंच। अब एक दशमलव दो पाँच इंच क्या है, ये एक इंच है और ये डेढ़ इंच, डेढ़ इंच और एक इंच के बीच वाला हो जाएगा एक दशमलव दो पाँच इंच। फिर एक नंबर के लिए है डेढ़ इंच, दो नंबर के लिए एक दशमलव सात पाँच इंच, तीन नंबर के लिए दो इंच, चार नंबर के लिए दो दशमलव दो पाँच इंच, पाँच नंबर के लिए ढाई इंच, छः नंबर के लिए दो दशमलव सात पाँच इंच, सात नंबर के लिए तीन इंच, आठ नंबर के लिए तीन दशमलव दो पाँच इंच, नौ नंबर के लिए साढ़े तीन इंच और दस नंबर के लिए तीन दशमलव सात पाँच इंच। ऐसे ही ये दशमलव दो पाँच इंच, दशमलव दो पाँच इंच, दशमलव दो पाँच इंच बढ़ता चला जाएगा, चाहे आप जितने साइज तक चले जाएँ। अब यहाँ पे क्या करना है, आप चाहे तो प्रेस लगा लें। मैं यहाँ पे प्लेट को हाथ से ही इकट्ठा कर रही हूँ। ये देखिए, अगर ये कॉटन में होता तो खुद ब खुद सेट हो गया होता, बट ये कॉटन में नहीं है। ये हमने चंदेरी का फैब्रिक लिया है। ये देखिए, ये ऐसे करके हम इसे हाथ से ही सेट कर लेंगे। आप प्रेस लगा दें तो वो तो बहुत अच्छा है, बट थोड़ा ध्यान से प्रेस लगाएं क्योंकि ये साटन और चंदेरी का फैब्रिक है, बहुत जल्दी जल जाता है। ये देखिए, यहाँ से हम हाथ से ही प्रेस कर लेंगे। अब थोड़ी थोड़ी सी प्लेट आ गई है। ये देखिए, थोड़ा सा शेप में हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ कमर बनानी है। चलिए देख लेते हैं कि कमर कैसे बनाएंगे। ये देखिए, अब नेफे के लिए हमने यहाँ पे शर्टन का फैब्रिक ले लिया है। इसकी चौड़ाई हमने दो इंच रखी है और लंबाई काफ़ी अधिक है, अभी हम कट कर देंगे। ये देखिए, यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है, फिर एक बार और ऐसे फोल्ड करना है और इसे हम यहाँ पे ऐसे रख के सिलेंगे। ये देखिए, चलिए सिल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, इसे हमने यहाँ पे सिल दिया है और इस साइड से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख के बाकी फैब्रिक कट कर दिया। अब क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा रखा है इसे आपको यहाँ पे फोल्ड कर लेना है और फिर यहाँ ऐसे पलट के आगे की साइड और सिलाई लगाएंगे। और सिलाई लगाने के पहले इसके बीच में हम ये डोरी डाल देंगे बांधने के लिए। ये देखिए, इस तरह से डोरी डाल देंगे और फिर यहाँ से ऐसे सिल देंगे। चलिए हम सिल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे नेफा पे लगा के डोरी डाल दी और सेम तरीके से हमने यहाँ एक और पीस तैयार कर लिया। ये देखिए, सेम मेज़रमेंट के साथ सेम तरीके से तैयार किया है। इसे भी हमने अभी प्रेस नहीं किया है। तो चलिए अब हम चोली बना लेते हैं। अब देखिए, हमने यहाँ पे चोली के लिए फैब्रिक कट कर लिया है। इसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच और लंबाई हमने तेरह इंच रखी है। हम लंबाई देख लेते हैं सभी साइजेस के लिए। तो ज़ीरो साइज़ के लिए रखनी है छः इंच, एक नंबर के लिए सात इंच, दो नंबर के लिए आठ इंच, तीन नंबर के लिए नौ इंच, चार नंबर के लिए दस इंच, पाँच नंबर के लिए ग्यारह इंच, छः नंबर के लिए बारह इंच, सात नंबर के लिए तेरह इंच, आठ नंबर के लिए चौदह इंच, नौ नंबर के लिए पंद्रह इंच और दस नंबर के लिए सोलह इंच।
और यहाँ पे हमने देखिए एक और फैब्रिक लिया है ब्लैक कलर वाला, सेम लंबाई का है बट चौड़ाई हमने इसकी कम रखी है। चौड़ाई आप अपने अकॉर्डिंग रख लें। अब हम क्या करेंगे, इसे इधर से ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर इधर से भी ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ये जो इसका खुला वाला हिस्सा है बीच में आना चाहिए और यहाँ से एक सिलाई लगा लेंगे। और इसके साथ हमने क्या करना है, इधर से फोल्ड किया, इधर से फोल्ड किया, फिर दोनों को इकट्ठा रख के सिलाई लगा लेंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ बीच में करके सिलाई लगा ली और साइड साइड से भी एक सिलाई लगा ली है फिनिशिंग के लिए। और ये वाली स्ट्रिप भी हमने तैयार कर लिया। अब क्या करेंगे, इसे ऐसे बीच में रखेंगे और सिल देंगे, यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने सिल के अटैच कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसे ऐसे करके बीच से कट कर देंगे। ये देखिए, ये हमने बीच से कट कर दिया। बीच से कट करने के बाद क्या करेंगे, इन दोनों को ऐसे एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और यहाँ से लगभग डेढ़ इंच तक सिलाई लगा लेंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाते हैं क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने सिलाई लगा के इतनी दूर जोड़ लिया है। अब क्या करेंगे, एक साइड हम यहाँ पे ऐसे रख के इधर से सिल देंगे और दूसरी साइड भी इसे ऐसे पास कर लेना है और अपने इस फैब्रिक को यहाँ पे रखेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसे ज्वाइंट कर लिया है। ड्रेस हमारी रेडी हो गई है। चलिए हम पगड़ी बना लेते हैं। अब देखिए, पगड़ी के लिए हमने यहाँ पे ब्लैक वाला फैब्रिक लिया है। जितनी लंबाई और चौड़ाई हमने अपने चोली के लिए येलो वाले फैब्रिक ली थी, सेम ली है, मतलब कि तेरह इंच लंबाई और ढाई इंच चौड़ाई का लिया है। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से एक नाखून लगा लें आप, और उसके बाद देखिए इधर से इस वाले हिस्से को अंदर डाल देंगे और इधर से इस वाले को, ऐसे करके दोनों अंदर हो जाएगा। फिर दोनों को ऐसे एक दूसरे के ऊपर रख के सिलाई लगा लेंगे। ऐसा करने से यहाँ पे बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने सिल दिया है, दोनों साइड से फिनिशिंग है। अब हम क्या करेंगे, हम ये लेस लेंगे और इधर से लगा देंगे एक बार और एक बार इधर से। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसे लगा लिया है। ये देखिए, इसे यहाँ से ऐसे करना है और इसके बाद हम क्या करेंगे, इस वाले हिस्से पे इसको रख के हम चिपका लेंगे। अगर आप सुई धागे से सिल रहे हैं तो यहीं पे आप इसे सुई धागे से सिल लें। तो मैं यहाँ पे इसे चिपका लेती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे थोड़ा ग्लू लगाया और इसे हम चिपका देंगे। ये हो गया। ये देखिए, ये कुछ इस तरह का आएगा। और अब हमें क्या करना है, इस वाले हिस्से को ऐसे पीछे की साइड यहाँ पे हम लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे करके यहाँ पे भी हम इसे ग्लू की हेल्प से चिपका लेंगे।
तो ग्लू लगा लेते हैं। मैंने सुई धागे से भी सिल के बहुत बार दिखाया है, आप मेरी पुरानी वीडियोस देखें, ज़रूर मिल जाएगा आपको। ये देखिए, बस ये हमारी पगड़ी रेडी है। यहाँ से ये पूरी फैलेगी, आप आसानी से पहनाएं गोपाल जी को। बस जहाँ पे मैंने चिपकाया है वहीं पे आप सुई धागे की हेल्प से सिल लें, कोई दिक्कत ही नहीं होगी। ये देखिए, हमने यहाँ पे अब गोपाल जी को ले लिया है, इन्हें पोशाक पहना लेते हैं। तो ये जो हमने, ये देखिए आगे से सिला था थोड़े दूर, ये हमारा फ्रंट पे रहेगा। तो इसे हम ऐसे ऐसे करके पहनाएंगे। ये देखिए, अब ये पीछे वाला जो हिस्सा है इसे हमें आगे की तरफ करके बांध देना है। ये देखिए, ये पीछे से कितना अच्छे से फिटिंग आई है। और आगे वाले को अब हम पीछे करके बांध लेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से फिट आई है। अभी मैं फ्रंट से आपको दिखाऊंगी। उसके पहले हम इन्हें, ये है इनका बाल, और पगड़ी में डाल देते हैं ऐसे करके। ऐसे ही मैं लगाती हूँ इन्हें पगड़ी। पहले बाल को सेट कर लेती हूँ, फिर आसानी से लग जाती है। ये देखिए, और फिटिंग भी बहुत अच्छी आएगी। ये हो गया। तो चलिए मैं सामने से दिखा देती हूँ कि पोशाक इनके ऊपर कैसी लग रही है। ये देखिए, ये है सामने से लुक। लाइट इफेक्ट की वजह से ब्लैक वाले का कलर थोड़ा सा खुल के नहीं आ रहा है। वैसे मैं फ़ोटो डाल दूँगी, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पे, और थंबनेल पे भी रहेगी। बहुत ही सुंदर लग रही है पोशाक गोपाल जी के ऊपर। आशा करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। So thank you friends, thank you for watching.